Right B, standing line and two semicircles. Okay, बच्चा? Okay, very good. And C.
Hello दोस्तों, आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। गुड मॉर्निंग गाइस, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ, आप देख सकते हैं कि एक तो मुझे ये बहुत बुरा लगता है छोटे छोटे बच्चे की जो अभी online classes स्टार्ट हो गई है कोविड नाइन्टीन की वजह से, तो ये मुझे बच्चों पे एक बहुत बड़ा अत्याचार लगता है। अब देखिए कैसे इसमें मम्मी पापा की ज़्यादा क्लास लग जाती है, बच्चों की तो लगती लगती है, साथ में उन लोगों की भी, क्योंकि प्रॉपर उनके साथ इतना बैठना पड़ता है और स्पेशली जो छोटे बच्चे हैं उनके साथ तो ज़्यादा, और उनकी आइज़ पे भी इसका बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है। आप देखिए मैं उसके साथ बैठी हूँ, मैडम इंस्ट्रक्शन दे रही है और मैं उसको बता रही हूँ कि कैसे करना है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन क्या कर सकते हैं, करना ही पड़ेगा। बच्चों को पढ़ाना है तो, वरना एक साल गैप हो जाएगा उनका। आप देख सकते हैं अभी वो भी वो पढ़ रहा है लैपटॉप पे कुछ ना कुछ लेके, अल्फ़ाबेट्स वगैरह, तो अभी उसको सिखाते रहते हैं। अभी उसका लर्निंग मोड है, तो ताकि गैप ना हो, क्योंकि अभी स्कूल भी नहीं जाना है, घर से ही पढ़ाई करनी है, तो ये सब ज़रूरी भी है सिखाना। और इतना busy schedule हो जाता है ना मंडे टू फ्राइडे की, एक तो घर का सारा काम, खाना बनाना, फिर इनकी क्लासेस, फिर इनका होमवर्क, ये और ये सभी मेरे को लगता है जो इंडियंस इंडियंस क्या जो बाहर के भी होंगे उन मॉम्स का भी यही इश्यू होगा कि काम के साथ साथ उनको बच्चे के इन सब स्टडी पे, डेवलपमेंट पे ध्यान देना पड़ता है। और आप देख सकते हैं, और ये सब में इतना बिज़ी हो जाते हैं ना हम लोग कि अपने लिए समय ही नहीं निकाल पाते हैं। तो ये अभी उनकी क्लासेस चल रही है बेटे की मेरी, तो अभी उनको कुछ लर्निंग के लिए दिया है तो वही सब कर रहे हैं। तो गाइस एक तरफ मैंने क्या किया, किचन में मैं तैयारी करने लगी थी खाना बनाने की, क्योंकि अभी टिफ़िन भी पैक करना है, हस्बैंड को ऑफिस जाना है, तो मैंने सब्जी बनाने के लिए रखी है। और एक तरफ देखिए बर्तन कितने सारे पड़े हैं धोने के लिए, पूरा किचन मेसी हो रहा है। और मैंने अभी स्टार्ट कर दिया है खाना बनाना, तो वही सब मैं तैयारी में लगी थी कि लहसुन छील दूँ और ये सब तैयारी कर लूँ, क्योंकि एक तरफ खाना भी बनना है। तो सब्ज़ी जो है मैंने चढ़ा ली। गाइस आपको लग रहा होगा कि आलू के साथ भिंडी थोड़ा अजीब, लेकिन जो यूपी के लोग अगर मुझे देख रहे होंगे वो लोग जानते हैं, मैं दिल्ली की बात नहीं कर रही हूँ, जो दिल्ली साइड के आलू आलू और भिंडी जो है यूपी साइड में ज़्यादा खाया जाता है, तो ये इसी स्टाइल में बनता है और बहुत अच्छा भी लगता है। कभी आप ट्राई कीजिएगा, स्पेशली दिल्ली वाले जो जिन लोग बस भिंडी तो खाते हैं, आलू अलग खाते हैं। आलू भिंडी के नाम सुनकर कहते हैं आलू के संग भिंडी कैसे बनती है, तो गाइस बनती है आलू भिंडी और बहुत अच्छी लगती है।
आप मुझे अगर बोलेंगे तो मैं इसकी रेसिपी शेयर करूँगी, बहुत सिंपल सी रेसिपी है, तो आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और बच्चे भी इसको बहुत पसंद करते हैं। तो एक तरफ रोटी देखिए गोल गोल मैंने बनाना स्टार्ट कर दिया है, लंच पैक होना है, तो यही सब चल रहा है। तो गाइज़ आज तो बहुत सारा काम था लेकिन मैं ज़्यादा वीडियो जो है नहीं बना पाई। तो मेरे पास कुछ पुरानी पिक्स मिली थी teez की, जैसे कि अभी सावन का महीना है तो teez में लोग हरी हरी चूड़ियाँ पहनते हैं, मेहंदी लगाते हैं, तो ये लास्ट ईयर की पिक है। इस बार तो कोविड नाइन्टीन की वजह से गैदरिंग नहीं हो पा रही है, लेकिन हम लोगों ने लास्ट ईयर करा था, तो ये वही है। तो झूला झूले थे, साथ में बेटा मेरा बैठा है, मेहंदी लगाई थी, ग्रीन ग्रीन कपड़े पहने थे, चूड़ियाँ पहनी थी। तो ये एक अच्छी मेमोरीज़ होती है, तो करना चाहिए साथ में। तो वही सब है guys. Thank you for watching me. Next video में फिर आपके साथ मिलती हूँ। Bye bye.